श्री खाटु श्याम दिल्ली धाम द्वारा बीते रविवार को एक भवे निशानियात्रा निकाली गई वहीं दूसरी तरफ इस निशानियात्रा के दौरान बड़ी संख्या में भगतों की भीट देखने को मिली इस मौके पर खाटु श्याम के प्रती भगतों की भावना साब दिखाई देती नजर आ रही थी वहीं भगत पूरी जोश और श्यद्धा से जर श्याम के नारे लगाते दिखाई दिये इस संस्था के राष्टिय अध्यक्ष घंशाम गुपता जावेरी और राष्टिय मंत्री राजेंद्र प्रसाद गोयल सहित सभी पदादिकारे इस निशानियात्रा में शामिल रहे अध्यक्ष घंशाम गुपता ने बताया कि इस समीती में लगबग 200 से 300 सदस से जुड़े हुए हैं उन्होंने बताया कि यह मंदिल लगबग 1.5 साल पुराना है यह दिल्ली का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है साथ ही साथ यहां पर भग बहुत दूर दूर से बाबा की दर्शन के लिए आते हैं और उनकी मनुकामना पूर्ण हो जाती है यहां पर बच्चों के लिए एडवेंचर तथा चिकित सा सुविदा उपलत कराई गई थी आज हम मौजूद हैं जीटी के कर्णाल रोड अलिपूर दिल्ली धाम खाटुश्या यहां पर भवे निशान यात्रा निकाली गई है यहां की मानिता यह है कि जो भग अपनी मनुकामना लेकर आता है उसकी मनुकामना अवेश्य पूर्ण होती है वहीं यहां पर 36 धाम, 36 घाट मंदिर के हम दर्शन कर सकते हैं और आने वाले दिनों में इसे आटवा अजूबा भी माना जाएगा यहां पर भगतों ने बढ़ चड़ कर अपनी भागेदारी निभाई हुई है यहां पर अन्य चीज़ी जैसे विवस्था हैं जैसे मेडिकल विभाग, एडवेंचर, इत्यादी जैसे चीज़ों की विवस्था हैं उपलब्ध है तो चलिए यहां के भगतों से बात करते हैं कि उनका क्या कहना है तो आप कहां से आये हूँ? हम रोहीनी सेक्टर 24 से आपको कितना समय लगाएं आने में? हमें एक घंटा लगाया आने में बाबा जी के दर्शन हुए? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, हमने आरती भी अटेंड की और बाबा के बहुत अच्छे से दर्शन भी की वहाँ के बहुत अच्छा मंदीर बना हुआ है, यहाँ आके भगतों के कट कट से है बहुत चानिती भी मिलने भाबा के बहुत ही अच्छे दर्शन हुए है बाबा के यहाँ पर बहुत अच्छे धर्शनुक्य की जै हैं किसमत से किसमत वाले लोग आते हैं और हमने देख लोगों को रहे हैं नुए पश्छ दूर रहे हैं और हमें उमारे जी पर में बहुत अच्छी मा आए और यह यहांब कुछ इतना अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा हमें यहां पर आके, बो खाटू नरेश की, बो शाम प्यारे की, बो खारे के सहारे की, बो लख दातार की, बो हाथ पकड़ने वाले की, इसी के साथ बने रही है नय केसरी, मैं खुशी कैमरा परसन शफक के साथ.